हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? दोस्तों आज आपको हम बताने वाले पीएफ से संबंधित बहुत बड़ी जानकारी। दोस्तों अगर आपकी एक कंपनी या दो कंपनी या तीन कंपनी में आपने काम किया है तो उसका पीएफ का जो पैसा है उसको हम ट्रांसफ़र करते हैं, एक कंपनी के अंदर कन्वर्ट करते हैं। उनका सभी पैसा जो होता है उनको एक कंपनी में हम कन्वर्ट करते हैं। तो आपको मैं ये समझाने की कोशिश करता हूँ। तो उसको जब हम ट्रांसफ़र के लिए डालते हैं क्लेम, तो उसका पैसा किस प्रकार से आता है, उसका ट्रांसफ़र जो हम क्लेम करते हैं वह स्टेटस कैसे आप चेक करोगे, तो उसका स्टेटस चेक करना है मैं आपको बताऊंगा और मैं आपको एकदम लाइव दिखाऊंगा कि वह जो हमने ट्रांसफ़र के लिए क्लेम डाला था तो वह भी एकदम सक्सेसफुली हो चुका है, ट्रांसफ़र लग चुका है और उसका पैसा आ चुका है। तो आप उसका स्टेटस कैसे चेक करोगे, तो वीडियो के अंत तक आप पूरा बने रहिए, वीडियो स्किप ना करिए, तभी आपको पूरा प्रोसेस समझ में आएगा।
दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन प्रेस करें ताकि हर जानकारी वाला वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंच सके।
जो आपने PF transfer फॉर्म भरा था उसका मैं आज आपको भी बताने वाला हूं। जो हमने ट्रांसफर पीएफ फॉर्म भरा था, हमारा जो ट्रांसफर किया था पीएफ का पैसा, हमारी दो आईडी तीन आईडी जो होती है उनका पैसा हम एक में ट्रांसफर करते हैं, तो वह किस प्रकार से ट्रांसफर होता है तो हम उसका आपको स्टेटस आज चेक करके बताएंगे, क्योंकि वह हमारा ट्रांसफर हो चुका है, हमने कुछ दिन पहले वह भरा था। तो मैं आपको दिखाऊंगा उसका प्रोसेस आप कैसे चेक करोगे कि आपका पैसा ट्रांसफर हुआ है या नहीं हुआ है। जब आप फॉर्म लगा देते हो ट्रांसफर का तो उसको आपको कैसे चेक करना है वह मैं आपको बता रहा हूं। उसके लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर चले जाना है एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा फर्स्ट वाली साइट, आप टाइप करके ऐसा सर्च कर लेना, ई पी एफ ओ लिख देना, आप गूगल में इसको कर लेना या क्रोम में भी कर सकते हो। तो एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड पर मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर जैसे ही मैंने क्लिक किया है तो यहाँ पर थोड़ा सर्चिंग ले सकता है या लोडिंग ले सकता है। तो कुछ इस प्रकार से आपके सामने साइट ये ओपन हो जाएगी। यहाँ पर एक बैनर सा आता है, इस बैनर को एक क्रॉस होता है, उससे आपको यहाँ से हटा देना है। उसके बाद में आपको यहाँ दिखेगा केवाईसी अपडेशन मेंबर। मैं आपको करता हूँ इसको जूम करके दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। केवाईसी अपडेशन मेंबर जो यहाँ पर आठ ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें आपको नजर आ जाएगा। ऊपर के ऊपर के जो दो फर्स्ट है इसके आप इधर साइड में देखोगे तो केवाईसी अपडेशन मेंबर, तो इस पर आपको क्लिक कर देना। तो मैं यहाँ से क्लिक करके आपको इसको दिखा देता हूँ। जब यह आपके सामने कुछ ओपन इस प्रकार से हो जाएगा तो आपको इसको डेस्कटॉप मोड में कर लेना है, तभी आपका सभी फोल्डर खुलेंगे और सारे जो फोल्डर होते हैं सही तरीके से समझ में आएंगे। तो आपको यहाँ थ्री डॉट पर क्लिक कर देना है कोने में और डेस्कटॉप साइट मोड में यहाँ पर आपको नजर आ रहा होगा इस ऑप्शन में, तो यहाँ पर चौकोर पर क्लिक कर देना है। तो यह है हमारा डेस्कटॉप साइट मोड में हो गया है और हमारा फोल्डर कुछ इस प्रकार से आप प्रॉपर यह साइट आपके सामने कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगी। तो अब आपको यहाँ पर अपना यूएएन पासवर्ड और कैप्चा डालकर साइन इन कर लेना है। तो मैं आपको यहाँ पर दिखाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पर आपको अपना यूएएन नंबर फर्स्ट वाले में डाल देना है, पासवर्ड जो आपने बना रखा है वह पासवर्ड में डाल देना है, कैप्चा जो आपको नजर आ रहा है कैप्चा को कैप्चा वाले ऑप्शन में डाल देना है और साइन इन पर क्लिक आपको कर देना है।
आपके सामने कुछ इस प्रकार से यह आ जाएगा। तो आपको एक अलर्ट का मैसेज दिखेगा, इसको यहाँ से एक क्रॉस का निशान होता है उससे इसको हटा देना है, तो यह हट जाएगा। उसके बाद में आपको सभी आपके फोल्डर दिखने लगेंगे और आपको कैसे चेक करना है कि आपका ट्रांसफर हुआ है या नहीं आया, तो उसके लिए भी मैं आपको बता देता हूँ। आपको यहाँ पर दिख रहा होगा ऊपर ऑप्शन, तो यहाँ पर दिख रहा होगा आपको ऑनलाइन सर्विसेज। तो ऑनलाइन सर्विसेज वाले वाले ऑप्शन पर आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हो तो आपके सामने यहाँ पर कुछ ऑप्शन आ जाते हैं, कुछ इस प्रकार से आपको नजर आ रहे होंगे। तो ऑनलाइन सर्विसेज पर आपको ये नजर आ रहे हैं। तो आपको जो आपने पीएफ का जो क्लेम ट्रांसफर किया है, आपने ट्रांसफर का जो क्लेम किया है, जो आपकी एक आईडी, दो आईडी या तीन आईडी जो भी थी, आपने उन आईडियों को एक में कन्वर्ट किया है, उनका पैसा एक में कन्वर्ट किया है, तो उसके लिए आपको जो कर दिया है पहले से आपने, तो वह अगर आप पीएफ का जो ट्रांसफ़र करना चाहते हो तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप कैसे अपना पीएफ का जो पैसा है, एक आईडी, दो आईडी या तीन आईडी, उनको एक में कन्वर्ट आप कर सकते हो, एक में उनको कर सकते हो, उनका पैसा एक में आपका आ जाएगा। फिर आप एक आईडी से ही सभी पैसे निकाल सकते हो। उसका वीडियो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वह आप देख के कर लेना। लेकिन आपको मैं इसमें बता रहा हूँ, जो आपने क्लेम कर रखा है, ट्रांसफ़र के लिए लगा रखा है, तो उसको कैसे चेक करना है वह मैं आपको बता रहा हूँ। ऑनलाइन सर्विसेज पर आपको क्लिक कर देना है। तो उसके बाद में आपको यहाँ तीसरा वाला ऑप्शन नजर आ रहा होगा, यहाँ पर लिखा हुआ है ट्रैक क्लेम स्टेटस। में कोशिश करता हूँ आपको वह भी दिखाने की। यहाँ पर लिखा हुआ है, आप देख लेना, इस पर आपको क्लिक कर देना है। हमने एक जो वीडियो बनाया था अभी कुछ दिन पहले, तब हमने इसको ये ट्रांसफ़र के लिए लगाया था, मतलब कि तीन या चार दिन का प्रोसेस था। उसके बाद में और आप यहाँ देख सकते हो ये हमारा एक्सेप्ट हो गया है। मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ, यहाँ पर आप देख लेना, आपको नजर भी आ जाएगा। क्लेम स्टेटस हमने यहाँ पर चेक कर लिया और यहाँ पर तीर के निशान से मैं दिखाने की आपको कोशिश कर रहा हूँ। और यहाँ पर लिखा हुआ है एक्सेप्टेड बाय फील्ड ऑफिस, मतलब कि जो फील्ड ऑफिस होता है हमारा ईपीएफओ का, उसने एक्सेप्ट कर लिया है और हमारे यह सेलेक्ट हो चुका है। आप यहाँ देख सकते हो इसका जो पैसा है वह ट्रांसफर का आ चुका है। मैं आपको दिखाने की कोशिश करूंगा, वह भी मैं आपको दिखाऊंगा। पीएफ पासबुक को मैं आपको अब डाउनलोड करके दिखा रहा हूं और आप पीएफ पासबुक कर, डाउनलोड करना जानते होंगे, अगर नहीं जानते हो तो आप वीडियो देख लेना, उसका भी मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। पीएफ का जो पासबुक है वह आप कैसे डाउनलोड करोगे। अब जैसे ही मैंने वह डाउनलोड किया है तो वहां पर लिखा आ रहा है कि आपका ट्रांसफर जो क्लेम किया था उसका पैसा आ चुका है, वह शो भी हो रहा है, तो वह भी मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर वह पासबुक मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, वह पासबुक मैंने यहाँ पर डाउनलोड कर लिया है और जैसे ही मैं इसको ऊपर करता हूँ तो यहाँ पर लिखा आता है ट्रांसफर जो आपने क्लेम किया था वह सक्सेसफुली हो चुका है।
और आपको मैं यहाँ दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, यहाँ पर आप देख लेना, आपको नजर भी आ रहा होगा। मैंने बॉक्स में इसको दिखा दिया है। ट्रांसफर क्लेम जो हमने किया था सेम ऑफिस है, मतलब एक ही कंपनी है इसमें, लेकिन इस बंदे ने एक बार एक बार काम किया था, फिर इसने छोड़ दिया था, फिर इसने दोबारा ही उसी कंपनी में काम किया था, तो उसका जो उसका दो आईडी बन गया था। फिर उस दूसरी आईडी जो पहली थी उसको हमने दूसरी आईडी में कन्वर्ट किया था, मतलब कि उस आईडी को एक ही बना दिया है, उसका पैसा सारा ट्रांसफर कर दिया है और यहाँ पर ट्रांसफर हो चुका है। मैं आपको कोशिश कर रहा हूँ यहाँ से दिखाने की बॉक्स द्वारा, और पैसा भी आपको यहाँ पर नजर आ जाएगा, आप यहाँ देख सकते हो। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि आपका जो पैसा है वह ट्रांसफर हो चुका है और यहाँ पर लिखा हुआ है ये सक्सेसफुली आपका हो चुका है रिसीव्ड, मतलब ग्रॉस जो आपने पैसा डाला है वह आप देख सकते हो यहाँ सक्सेसफुली रिसीव्ड भी हो चुका है, मतलब प्राप्त हो चुका है आपकी पासबुक के अंदर। अब हम इस पैसे को कभी भी निकाल सकते हैं, आपको समझ में आ गया होगा। तो इस प्रकार से अगर आपकी एक आईडी है, दो आईडी है, तीन आईडी है, मेंबर आईडी होती है जो आपने कंपनी में काम किया है, कितनी भी कंपनी में काम किया हो, तो आप उनका एक आईडी जो नई होती है कंपनी की उसमें आप उनको ट्रांसफर आराम से कर सकते हो। उसके बाद में आप आराम से उनका सारा पीएफ निकाल सकते हो, पूरा पैसा निकाल सकते हो। तो आपको समझ में आ गया होगा, मैंने यह ट्रांसफर जो हमने क्लेम किया था उसका स्टेटस आपको दिखाया था, रियल में एकदम लाइव दिखा रहा हूँ। और इसमें मैं आपको दिखा भी चुका हूँ कि पैसा किस प्रकार से आता है, पासबुक में किस प्रकार से शो होता है। तो आशा करता हूँ दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आप सीख चुके होंगे कि किस प्रकार से आप भी अपना पीएफ का जो पैसा है वह ट्रांसफर करके उसका स्टेटस चेक कर सकते हो। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा वीडियो? अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करें, आगे शेयर करें और पीएफ से संबंधित हर जानकारी पाने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।